जोतिश ग्यान चैनल के सदस्यवन अपना प्यार देने के लिए सब्सक्राइब कीजिए जोतिश ग्यान चैनल को और इस बैल आइकन को दमाएं ताकि अपलोड वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले नमस्कार मित्रो मैं आचारिय अबिजी शर्मा हमारे आपके हम सब के चैनल जोतिश ग्यान में एक बार फिर से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं उन जातकों की जिनका जन्म किसी भी वर्ष के प्रथम मा यानि जन्वरी में हुआ है इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ जन्वरी महमे जन्मे जातकों का आचार, विचार, व्यवहार, सुभाव, शुब दिन, शुबरंग, शुब अंग, विवाह वर्ष वा कौन से वर्ष में मिलती है इने सफलता जो देती है करियर को एक स्रिस्ट मुकाम जो 36 रनुसार जन्व्यक्तियों का जन्म जन्वरी महमे होता है ऐसे लोगों की परसनल्टी देखने काबिल होती है इस महमे जन्मे लोग किसी भी परिस्तिती को अपनी चातुरियता के दम पर संभाल लेते हैं इनका सुभाव सदेव खुश मिजाज होता है जन्वरी महमे जन्मे लोग किसी भी व्यक्ति फिर चाहे सामने वाला व्यक्ति छोटा हो या बड़ा बहुत जल्द किसी के साथ भी ढल जाते हैं जन्वरी महमे जन्मे लोगों का भाग्या इनका परिपुनता से साथ देता है कम मैनत में भी यह लोग जीवन में स्रेस्ट मुकाम हासिल कर लेते हैं यह जौब करें यह व्यवसाय इन्हें अन्य लोगों से अधिक अपने कर्म शेत्र में सराहना प्राप्त होती है यह लोग जो भी कारिय करें इन्हें उस कारिय को प्रोफिशनली तरीके से करना व्यकराना पसंद होता है और यही कारण है कि इन्हें अन्य लोगों के द्वारा की ये कारिय बहुत जल्द पसंद नहीं आते मन में कोई भी बात हो तो खराखुटा जरूर कह देते हैं गिन्तु यह लोग मन के बहुत साफ होते हैं किसी भी व्यक्ति के लिए इनके मन में किसी प्रकार का कोई पाप नहीं होता इन्हें सबको अपने साथ लेकर चलना बहुत पसंद होता है जन्वरी माह में जन्मे लोग अपने परिवार के सुक्सोविदाओं का पूर्ण ध्यान रखने वाले होते हैं यह लोग अपने मन की बात हर किसी के साथ साजान नहीं करते इन लोगों में पाई जाने वाली एक और विशेषता यह है कि सामने वाले व्यक्ति की मन की भावनाओं को बहुत जल्द पढ़ लेते हैं किसी भी व्यक्ति को पहचानने की शमता इन लोगों में अन्य लोगों से अधिक पाई जाती है इन लोगों की परसनल्टी इतनी आकरशक होती है कि एक आएक कोई व्यक्ति इन पर हावी नहीं हो सकता इवन सामने वाला व्यक्ति कोई भी बात करने से पहले दो बार सोचता है कि मुझे ये बात इन्हें बोलनी चाहिए या नहीं समाज परिवार वे अपने कर्म शेत्र में यह लोग अपनी एक अलग पहचान बनाते हैं यह लोग helpfully nature के धनी होते हैं किसी भी व्यक्ति की मदद करना इन्हें बहुत पसंद होता है तो मित्रो यह तो बात हुई जन्वरी माह में जन्मे लोगों की विशेष्टाओं की प्रारंब किया है उस कारियों में इनका मन ना लगे तो उसे दरकिनार करते हुए इन्हें पल भर भी नहीं लगता कलपनात्मक रूप से बहुत से कारिये करने की सोचते हैं किन्तु स्वयम की आल से सुभाव के चलते सोचे गए कारियों में से सिर्फ वही कारिये करते हैं जो बहुती आवशक होते हैं अन्यता किसी भी कारिये को आज कर लेंगे कल कर लेंगे पर ही टालते रहते हैं इनमें पाई जाने वाली एक और कमी यह भी देखी जाती है कि यह लोग बहुत जल्द किसी पर भी विश्वास कर लेते हैं और इसी कारण इन्हें अक्सर धुका मिलता है यह लोग किसी भी कार्य को करने के लिए हातों कर देते हैं किन्तु उस कार्य को समय पर नहीं करते और ना ही किसी को दिये गए समय पर उस व्यक्ति के पास पहुंचते हैं अक्सर लोगों को इनसे शिकायत ही रहती है कि यह दिये गए समय पर कभी नहीं पहुंचते जन्वरी महमे जन्मे लोगों को दिखावा करना भी बहुत पसंद होता है मित्रो यदि बात करें इनकी लव लाइफ की तो इनकी लव लाइफ बहुत अच्छी होती है लव अफेयर इनके जीवन में देखने को मिलते हैं किन्तु 90% जन्वरी बॉन लोगों का प्रेम विवा ना होकर अरेंज मेरिज ही होती है बात करें इनके विवावर्ष की तो 25, 27, 29, 30 और 31 वा वर्ष इनका विवाकारक होता है बात करें यदि इनके शुब रंग की तो नीला, हलका, गुलाबी, केसर या रंग शुब मन्य है किन्तु जन्वरी में जन्वे लोगों का परफेक्ट कलर अक्सर सफेद वे काला होता है शुब दिन सोमवार, बुद्दवार, शुकरवार मन्य है अब यदि बात करें शुब रतन की तो मित्रो यहां में आपको बताना चाहूँगा कि किसी भी व्यक्ति को राशी रतने धारन नहीं करना चाहिए कुंडली एनुसार ही रतने धारन करने पर देखने को मिलते हैं स्रिष्ट परिनाम तो अई अब जान लेते हैं कौन-कौन से वर्ष हैं जो जन्वरी में जन्वे व्यक्तियों को अपने करियर में देते हैं स्रिष्ट मुकाम तो मित्रो शास्त्रमत अनुसार 21, 24, 28, 32 और 35 वे वर्ष को जन्वरी में जन्वे लोगों के लिए बताया गया है अतिशुब बताये गए वर्षों का सदुप योकर आप बना सकते हैं अपने जीवन को साकर कल इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए हम बात करेंगे फरवरी में हमें जन्मे जातकों के बारे में आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी कही है जानकारी आपको पसंद आएगी अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें कल ऐसी एक को रोचक जानकारी के साथ आपके सामने प्रस्तुत होंगा तब तक के लिए नमस्कार